गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि फैंग अपने अंदर वाली गर्ल से उस एल्डर और गोंग के बारे में पूछ रहा होता है कि वो लोग अभी उसे कहाँ मिलेंगे, जिस पर फैंग को पता चल जाता है कि वो लोग हीरोइक हंटिंग में गए हैं और फैंग को भी वहाँ जाना होता है गोंग से बदला लेने के लिए। अब आगे जब हम इस एपिसोड की शुरुआत में फैंग को अपने ईगल पर बैठकर उस हीरोइक हंटिंग वाली जगह पर जाते हुए देखते हैं, पर फैंग अपने अंदर वाले ड्रैगन की लेवल को बढ़ाने के लिए वो किसी युवान स्पिरिचुअल स्टोन का यूज कर रहा होता है, पर अब वो स्टोन फैंग के पास से खत्म हो चुकी होती है। अब यह देखकर क्वीन वहाँ उससे कहती है कि तुम जिस हीरोइक हंटिंग वाली जगह पर जा रहे हो वहाँ तुम्हें काफी सारी सीक्रेट मेडिसिन मिलेगी, तो तुम उन मेडिसिन को ही खाकर अपने ड्रैगन के लेवल को बढ़ा सकते हो। अब यह सुनकर फैंग वहाँ कहता है कि उस हीरोइक हंटिंग में 80% चांस है कि वो गोंग का बच्चा वहाँ जरूर आएगा, पर मैं नहीं चाहता हूँ कि वो मुझे वहाँ देखकर पहचान जाए, इसलिए मुझे वहाँ पर अपना भेष बदल कर जाना होगा। साथ ही मुझे अपना एक नया नाम भी चाहिए होगा, और क्यों ना मैं अपना नाम एक ओल्ड मैन ग्रे रोप रखूं। अब यह सुनकर वो क्वीन वहाँ कहती है कि ये कितना पुराना टाइप का नाम है, इसलिए तुम्हें अपना नाम महाबली मॉन्स्टर रखना चाहिए। एकदम खतरनाक सा नाम है ना, देखो तुम पर सूट भी कर रहा है। जिस पर फैंग कहता है चलो छोड़ो, तुम अब रहने भी दो, क्योंकि मैंने सोच लिया है कि मैं अब अपना नाम क्या रखने वाला हूँ। अब यह सुन क्वीन उससे वहाँ उसका नया नाम जानने के लिए जिद करने लगती है, पर फैंग उसे नहीं बताता और अब यहाँ से आगे की ओर चले जाता है। तभी अब हमें हीरोइक हंटिंग में आए हुए बाकी सभी लोगों को दिखाया जाता है, जहाँ एक पर्सन उन सभी का लीडर बन कह रहा होता है कि लिंगयुन सेक्ट वालों ने पहले से ही उस मॉन्स्टर किले वाली जगह को ढूंढ लिया है और साथ ही उन्होंने ये भी प्लानिंग कर ली है कि वो यहाँ की सारी की सारी सीक्रेट मेडिसिन को अकेले ही ले लेंगे। अब ये सुनकर वो सभी के सभी लोग काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो हमें यहाँ क्या मिलेगा। पर तभी इतने में ही वहाँ फैंग आ जाता है और उन भीड़ में से एक बंदे को उठा उसके कपड़े खुद पहनकर उन लोगों के बीच शामिल हो जाता है ताकि उसे यहाँ कोई पहचान न सके। तभी इधर वो पर्सन वहाँ कहता है कि अगर तुम लोग मेरा साथ दो तो हम सभी एक साथ मिलकर उनसे लड़कर उन्हें ऐसा करने से यहाँ रोक सकते हैं, जिसके बाद हम उन सभी सीक्रेट मेडिसिन को आपस में बराबर बराबर बांट लेंगे। अब यह सुनकर वो सभी लोग वहाँ उस पर्सन का इसमें साथ देने को तैयार हो जाते हैं, क्योंकि वो अकेला सेक्ट यहाँ की पूरी की पूरी सीक्रेट मेडिसिन को अकेले ही नहीं हड़प सकता था। पर तभी इतने में ही वहाँ मास्टर गोंग आ जाते हैं अब यह देखकर फैंग तो एकदम से गुस्से में आ जाता है, जिसके बाद वो वहाँ उस पर्सन के पास जा उसे अपना इंट्रोडक्शन देते हुए कहते हैं कि मैं किंग लॉन्ग सेक्ट का एक चीफ डिसाइपल हूँ। पर इतना कहते ही वो पर्सन वहाँ मास्टर गोंग को एक मामूली सा पर्सन समझ यहाँ से भगाने लगता है कि ना जाने कहाँ कहाँ से लोग मुंह उठाकर यहाँ लीडर बनने को आ जाते हैं। पर यह सुनते ही मास्टर गोंग को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो उस पर्सन को पीटते हुए सीधा आसमान में फेंक देते हैं, जिसके बाद वो काफी तेजी से उन लोगों के पैसों वाली पोटली को चुरा वापस से अपनी जगह पर आ जाते हैं। अब यह देखकर वो सभी के सभी लोग वहाँ काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं, जिसके बाद वहाँ मास्टर गोंग उन सभी लोगों से कहते हैं कि तुम्हारे पास बस इतने ही पैसे हैं, फिर भी तुम लोग यहाँ इतने उछल रहे हो। तभी अब वो वहाँ उन सभी की पोटली को उनकी ओर वापस से फेंक देते हैं, साथ ही उस पर्सन को भी, जिसके बाद वो वहाँ उन सभी लोगों से कहते हैं कि मैं किंगलोंग सेक्ट का चीफ डिसाइपल होने के साथ साथ ही जुआनवो सिटी का यंग मास्टर भी हूँ और मैं अपने आप को तुम लोगों का लीडर बनाता हूँ और अगर तुम लोग यहाँ मेरा साथ दोगे तो मैं उस लिंगयुन सेक्ट को भी हरा दूंगा, साथ ही यहाँ के मॉन्स्टर किले को भी डिस्ट्रॉय कर वहाँ से मिलने वाली सीक्रेट मेडिसिन को मैं यहाँ तुम लोगों में बांट दूंगा। अब यह सुनकर वो सभी लोग वहाँ आपस में बात करने लगते हैं कि किंगलोंग सेक्ट तो काफी छोटा सा सेक्ट है, पर ये पर्सन वहाँ का चीफ डिसाइपल होने के साथ साथ जुआनवो सिटी का एक यंग मास्टर भी है, इसलिए ये पर्सन हमें काफी ज्यादा पावरफुल लग रहा है। बाय the way उनमें से एक पर्सन वहाँ मास्टर गोंग से पूछता है कि तुम तो उस मॉन्स्टर के किले को डिस्ट्रॉय करने की बात कर रहे हो, पर क्या तुम्हें पता भी है आखिर वो जगह है कहाँ? क्योंकि आज तक यहाँ कोई भी पता नहीं कर पाया है कि उस मॉन्स्टर का किला आखिर है कहाँ। जिस पर मास्टर गोंग उन्हें वहाँ एक मैप निकाल दिखाते हुए कहते हैं कि मुझे अच्छी तरह से पता है उस मॉन्स्टर किले के बारे में। अब यह देखकर वो सभी के सभी लोग मास्टर गोंग को यहाँ अपना लीडर बना लेते हैं और उसके साथ हो जाते हैं, पर सिर्फ उस पर्सन को छोड़ के जिसे मास्टर गोंग ने अभी अभी पीटा था। तभी वो पर्सन वहाँ मास्टर गोंग पर गुस्साते हुए कहता है कि इस बंदे को अपने बाप की पावर का कितना ज्यादा घमंड है, आखिर इस बंदे में ऐसा क्या है जो तुम सभी इसे अपना लीडर बना उसकी बात मान रहे हो। अब बाप का नाम सुनते ही मास्टर गोंग को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो सीधा उस पर्सन पर अटैक कर उसकी कल्टीवेशन को ही डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिसके बाद वो बंदा वहाँ अपनी जान की भीख मांगने लगता है। पर तभी मास्टर गोंग वहाँ कहते हैं कि मैं यहाँ तुम्हें मारने के लिए नहीं आया था, पर तुम्हें मेरे बाप पर नहीं जाना चाहिए था। अब इतना कहते ही वो वहाँ उस पर्सन का हाथ मरोड़ देते हैं, जो देख वहाँ सभी के सभी लोग डर जाते हैं। जिसके बाद मास्टर गोंग उन सभी लोगों से वहाँ कहते हैं कि तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो मेरे बाप पर गया था, इसलिए मुझे उसकी ऐसी हालत करनी पड़ी। पर मैं यहाँ तुम सभी को ये याद दिलाना चाहता हूँ कि इस पर्सन की तरह यहाँ और भी कोई बकवास की बातें मत करना, नहीं तो उसका अंजाम क्या होगा ये तुम सभी को अच्छे से पता है। पर तभी अब उन सभी की नजर वहाँ फैंग पर जाती है, जो वहाँ उस पर्सन को एक गोली दे उसे ठीक करने में उसकी मदद कर रहा था। जिसके बाद वहाँ फैंग कहता है, आखिर तुम लोग इस बेरहम पर्सन का कैसे साथ दे सकते हो जिसने तुम्हारे ही एक साथी को इतनी बुरी तरह से मारा है। तो सोचो अगर उसके हाथ वो सारी की सारी सीक्रेट मेडिसिन लग गई तो क्या वो सीक्रेट मेडिसिन को तुम्हें देगा या फिर तुम सभी की वहाँ जान ले लेगा। अब यह सुनते ही मास्टर गोंग वहाँ कहते हैं कि उसकी बकवास मत सुनो, बल्कि जो भी पर्सन यहाँ उस लड़के को जान से मार डालेगा मैं उसे थोड़ा और एक्स्ट्रा सीक्रेट मेडिसिन दूंगा। अब यह सुन वो लोग वहाँ फैंग को मारने के लिए तैयार हो जाते हैं और फैंग पर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देते हैं। पर हमारा हीरो फैंग अपनी मार्शल आर्ट टेक्निक का यूज कर उन सभी लोगों को पीटते ही जा रहा होता है। पर तभी अब मास्टर गोंग के साथ जो गार्ड्स आए हुए होते हैं वो सब भी अब वहाँ फैंग के ऊपर अटैक करने को चले जाते हैं, जो कि दरअसल जुआनवो रियल्म के फाइव लेवल के कल्टीवेटर होते हैं। अब यह जान क्वीन एकदम से खुश हो जाती है और फैंग से कहती है कि वो उन सभी की कल्टीवेशन को अपने अंदर खींच ले, क्योंकि उनकी पावर से मेरी कल्टीवेशन लेवल अपग्रेड हो जाएगी। अब यह जान फैंग उन सभी गार्ड से फाइट करते हुए अपने चारों तरफ एक शील्ड क्रिएट कर उनके अटैक से बच जाता है, जिसके बाद वो उन्हें पीटते हुए उनके कल्टीवेशन को सीधा अपने अंदर खींचना स्टार्ट कर देता है। इतने में ही वहाँ और भी गार्ड्स आ जाते हैं, जो देखकर फैंग उन सभी से बचते हुए अपने पावर की मदद से उन सभी की कल्टीवेशन को एक ही बार में अपने अंदर खींचना शुरू कर देता है, जिसके बाद वो सभी के सभी गार्ड्स यहाँ मारे जाते हैं। बचता है तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ गोंग और उसके आगे के दो गार्ड्स। अब यह देख मास्टर गोंग तो वहाँ डरते हुए यहाँ से पीछे की ओर जाने लगते हैं। और फ्रेंड्स मास्टर गोंग को अभी तक यहाँ नहीं पता चला था कि ये मास्क वाला लड़का और कोई नहीं बल्कि फैंग है। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.